टीम इंडिया में चल क्या रहा है पहले कोहली ने सन्यास लिया फिर रोहित ने अब सुन रहे है जड़ू ने भी सन्यास ले लिया भाई उनकी टीम में ये भगदड़ सी कैसे मच गई उन्होंने टीटवंटी वर्ल्ड कप जीता है अब तो उनका होसला होना चाहिए लेकिन वो लोग पता नहीं कैसे एक के बाद एक सन्यास का एलान किये जा रहे है अरे अफरीदी भाई बिल्कुल अंदरगी बात का पता है ऐसे थोड़े ही बभूमा को खबरी लाल कहते है बात छोटी हो या बड़ी बभूमा की नजरों से छिप नहीं सकती की थी मैंने रोहित सर क्या नाम है उसका गोतम घंबीर जो बात बात पर कहता है टीट बंटी के लिए तो मुझे यूवा बिरगेड चाहिए इसलिए भाई रोहित ने सोचा राड से बाड अच्छी और उन्हें सन्यास का एलान कर दिया अगर वहां ऐसे ही छोटी मोटी बातों पर टकराव होता रहेगा तो भाई ऐसे खेलने का फिर क्या फायता उससे अच्छा तो सन्यास ही ले लें मौका भी बड़ा सुनहरा है वैसे रोहित भाई के साथ हमारा रिष्टा भी बड़ा गहरा है बबुमा से वो कोई बात नहीं छिपाते अरे बबुमा भाई बिलकुल सही हुआ इन ल इंडिया वाले तो हमारी बिलकुल जान का जंजाल बन गए अब इस T20 वर्ल्ड कप में ही देख लो फाइनल इनों ने जीत लिया लेकिन ताने बाबर को सुनने पड़ रहे है हर कोई मित्तर प्यारा चाहे किसी से रिष्टा हो कितना भी घहरा सब एक ही बात काय रहे है भा बुरा ना मानो तो एक बात कहूं तुम हो तगडे खिलाडी उससे भी बड़े जुगाडी जैसे तैसे करके एक काम कर दो इनके उस बुमरा को और सन्यास दिला दो फिर इनके साथ हमारी पांच मैचों की एक T20 सीरीज करवा दो फिर इनसे चुन-चुन के बदला लेंगे पिछला सारा हिसाब किताब चुकता कर देंगे अरे बाबर भाई तुमने क्या मस्त सकीम बताई अगर इनके साथ हम सीरीज हो जाए तो हम इनकी कर देंगे खिंचाई इनोंने एसिया कप से लेके वर्ल्ड कप में हमें जो जो जखम दिये है सब की हो जाएगी भर पाई अगर तुम्हें इंडिया के साथ सीरीज खेलनी है हमें बता दो उस बुमरा को तो हम तुम्हारी सीरीज से वैसे ही रेश दिलवा देंगे अरे मुझे तो पक्का यकीन है वो लोग इनके बगार भी तुम्हारी लंका लगा देंगे देखा नहीं तुमने इसी वर्ल्ड भाई समझाओ अपने लंगूरों को अगर इनके बगार भी ये इंडिया से हार गई तो फिर कहीं मुझ दिखाने लाइक ना बचेंगे अरे बात सुनो भाई बबुमा खबरी लाल माना गी हमारे लिए ये वर्ल्ड कप अच्छा नहीं रहा लेकिन तुम्हारा ठीक नहीं ह हमारी टीम पर ऐसे उठाना सवाल अरे अफरीदी भाई तुम तो इनसे भी जादा लाल पीले हुए पड़े हो लेकिन ऐसे तिल मिलाने से काम नहीं चलेगा क्योंकि ये खतरों का खिलाडी बबुमा है सचका साथी जो सच होता है वो कहता है ठोक के छाती माना गी ये टीट 70 वर्ल्ड कप था जिसमें तुम्हारी हालत तो पूरी दुनिया ने देखी दूसरों के भरोसे सूपर 8 में पहुचने का बहम पाले बैठे थे और बबुमा को कहते हो हमारी टीम पे सवाल ना उठाओ और क्या तुम्हारी टीम को हार पहना हूं सच बात बोल दी तो इनको म रही था लेकिन तुम तो उठा बबुमा पर ही आग बबुला हो गए इसलिए तो तुम पाकिस्तान वाले हर चोटी बड़ी टीम से मुखी खा रहे हो दूसरी तरफ देखो वो हमारा चेला रोहित सर्मा बबुमा से गुरू ग्यान लेके कैसे सभी चोटे बड़ों को पेल रहा है सामने अस्ट्रेलिया आई या इंगलेंड सभी का बजाया उसने बैंड और फिर फाइनल में तो अपनी कप्तानी फैंसलों के दम पे हमारी दक्षन अफरीका के जबड़े से भी जीत छीन लाया औरे अफरीदी भाई तुमने ये किसाफत को बुला लिया ये तो बि ये लंगूरो तुम्हारे परदर्शन ने ही इसको ऐसा कहने के लिए उक्साया है अगर